बिहार के डिप्टिस सीम तेजस्वी आदब लंबे समय के बाद आज पार्टी दफ्तर पहुँचे हैं साथ में आरजेडी के परदेश सद्यक्ष जगदानंद सिंग लंबे समय से पार्टी दफ्तर नहीं आ रहे थे उनको साथ लेकर आज तेजस्वी आदब खुद पार्टी दफ्तर पहुँचे हैं फिरे देखें कि इस तरीके से रिश्वी आदब जो है जगदानंद सिंग को लेकर अपनी गाड़ी से उतरते हुए नजर आ रहे हैं लंबे समय के बाद जो है जगदानंद सिंग पार्टी दफ्तर पहुँचे हैं यह कहा जा रहा था कि पार्टी जो प्रदेश सद्यक्ष हैं वो नाराज चल रहे हैं कई तरह की बाते निकल कर सामने आ रहे थी उनके बेटे को लेकर जिस तरीके से चर्चाए गरम थी लगतार इस बात को कहा जा रहा था कि जगदानंद सिंग लंबे समय से पार्टी दफ्तर नहीं आएंगे आज आएंगे कल आएंगे इस तरह से लगतार टाल मटूल किया जा रहा था लेकिन आज एले सुबा से ही देश अद्यक्ष जगदानंद सिंग को लेकर खुद पार्टी दफ्तर में पहुंचे हैं लंबे समय से जगदानंद सिंग नराज चल रहे थे पार्टी दफ्तर नहीं आ रहे थे हलाकि लालू पृषाद यादब जब सिंगापुर जा रहे थे उस वक्त वो दिल्ली उस रात भी जगदानंद सिंग करीब एक घंटे तक दस सरकुलर राबडी हाउस के अंदोर मजूद रहे और वहाँ पर बात चीत हुई और आज जब मंगलबार है यह कहा जा रहा था कि सोमबार से जो है जगदानंद सिंग आएंगे और हमने इस बात को कल भी बताया था कि क्या जगदानंद सिंग आज पार्टी दफ्तर आ सकते हैं क्योंकि आज मंगलबार है और ऐसे में जनता दरबार भी लगना है दो-दो मंतरी का नाम इसमें सामिल था जहां दो-दो मंतरी यहां पर आते और लोगों की परियाद सुनते हैं ऐसे में आज मुहम्मद और जो सुरेंदर प्रशादी आदब है उनका जनता दरबार में ये दो मंतरी का आना था और ऐसे में उससे पहले आरजेडी के परदेश अद्यक्ष जगदानंद सिंग और बिहार के डिप्टे सियम तरिश्वी आदब दोनों आरजेडी के पार्टी दफ्तर पहुंचे है तस्फिरे हम आपको दिखा रहे है आरजेडी दफ्तर की जहां पर देखे किस तरीके से फिलाल जगदानंद सिंग अंदर मौजूद है और इस गेट को लगा दिया गया है और तमाम जो फर्यादी हैं वो भी यहां पर मौझूद हैं जगदानंद सिंग अंदर लिश्वी लग गया है क्योंकि लंबे समय के बाद तिरिश्वी आदब खुद जगदा नंद सिंग को लेकर आज पार्टी दफ्तर पहुंचे